नमस्कार साथियों, आज हम राज्यपाल को लेकर के चर्चाएँ करने वाले हैं, जिसे Governor कहते हैं हम लोग, राज्यपाल। सबसे पहले तो मैं आपसे ये डिस्कस कर ला, कर लेता हूं कि राज्यपाल के इस टॉपिक को हम लोग पढ़ेंगे कैसे। राज्यपाल को अलग-अलग भागों में बांट कर पढ़ने से थोड़ा इजी रहेगा, वो हम एक-एक डिस्कस करेंगे। सबसे पहले राज्यपाल के पद को लेकर चर्चाएं, उसके बाद राज्यपाल के पद की जो योग्यताएं हैं, जिसे अर्हताएं कहते हैं, वो डिस्कस कर लेंगे हम लोग। उसके बाद हम लोग पद हेतु शर्तें, पद हेतु शर्तों को लेकर के चर्चाएं करेंगे। उसके बाद राज्यपाल का अपॉइंटमेंट कैसे होगा, नियुक्ति कैसे होगी, नियुक्ति को लेकर के चर्चाएं करेंगे। उसके बाद राज्यपाल को शपथ कौन दिलाएगा, उसको लेकर के चर्चाएं करेंगे। और उसके बाद राज्यपाल के कार्यकाल के संदर्भ में क्या प्रावधान है, ये हमारे आज के मुद्दे रहेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पद को लेकर के चर्चाएं करते हैं कि पद के संदर्भ में हमें कौन-कौन से अच्छे प्रश्न ध्यान में रखने हैं। पहला अच्छा प्रश्न तो यही बन जाता है कि ये राज्यपाल का पद किस देश के संविधान से लिया गया है, तो इसमें मित्रों कनाडा जवाब देना, कनाडा से लिया है राज्यपाल का पद। दूसरा हम लोग बात करें कि भारतीय संविधान में इस पद का उल्लेख कहाँ पर है, तो उसके लिए हमें भारतीय संविधान का आर्टिकल 153 ध्यान में रखना पड़ेगा, अनुच्छेद एक सौ तिरपन ध्यान में रखना पड़ेगा, जिसमें लिखा हुआ है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा। ठीक है, तो पद का उल्लेख कौन से आर्टिकल में है, तो आर्टिकल 153। उसके बाद हम लोग ये बात करें कि राजस्थान में राज्यपाल का पद कब से बना, कब से आया, तो उसके संदर्भ में दो बातें मैं हिस्ट्री की है उसको लिंक करके बता रहा हूं, उस पर ध्यान दीजिएगा। राजस्थान में मित्रों राज्यपाल से पहले राजप्रमुख का पद हुआ करता था, राजप्रमुख। और ये राजप्रमुख का पद कब से लगाकर कब तक रहा, इसमें हमको ध्यान रखना है कि यह पद 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास से 31 अक्टूबर 1956 तक रहा। और इस पूरे पीरियड के अंदर राजस्थान में मित्रों एक ही व्यक्ति राज, राजप्रमुख के रूप में रहे, उनका नाम था जयपुर के महाराजा सवाई मान सिंह सेकंड, सवाई मान सिंह द्वितीय। ये राजस्थान के एकमात्र राजप्रमुख हैं। अब क्या होगा, भारतीय संविधान में मित्रों सातवां संविधान संशोधन हो रहा है। सातवां संविधान संशोधन कब हुआ, तो 1956 में नेहरू सरकार के द्वारा हुआ। और किस कमेटी की सिफारिशों के आधार पर हुआ, ये एक अच्छा प्रश्न है।
पी सत्यनारायण राव समिति की सिफारिशों के आधार पर सातवां संविधान संशोधन होगा, 1956 में होगा, जवाहरलाल नेहरू सरकार द्वारा होगा, जिसके द्वारा ये जो राजप्रमुख का पद है इसे समाप्त कर दिया जाएगा और इसके स्थान पर मित्रों जो राज्यपाल का पद है ये सृजित होगा। तो राज्यपाल के पद को यदि पूछे कि किस संविधान संशोधन द्वारा लाया गया तो उसमें सातवां संविधान संशोधन होगा, कमेटी सत्यनारायण राव समिति। और राजस्थान में ये पद कब आया तो उसमें डेट आएगी 1 नवंबर 1956। या यूं भी प्रश्न किया जा सकता है कि सातवां संविधान संशोधन कब लागू हुआ तो उसमें भी डेट आएगी 1 नवंबर 1956। और गुरुमुख निहाल सिंह, गुरुमुख निहाल सिंह ये राजस्थान के पहले राज्यपाल रहे जो 1956 से लगा के उन्नीस सौ बासठ तक इस पद पर रहेंगे। यदि एक प्रश्न और डिस्कस कर लिया जाए यहाँ पर कि राजस्थान में राज्यपाल के रूप में सर्वाधिक अवधि तक कौन राज्यपाल रहा, तो भी उसमें गुरुमुख निहाल सिंह का आंसर आएगा, सर्वाधिक अवधि, सर्वाधिक अवधि गुरुमुख निहाल सिंह जो राजस्थान के राज्यपाल, ये आप लोग देख पा रहे हैं, ये गुरुमुख निहाल सिंह हैं, ये राजस्थान में प्रथम राज्यपाल के रूप में नियुक्त हुए हैं। एक अच्छा प्रश्न और भी है मित्रों, राज्यपाल के संदर्भ में फैक्चुअल प्रश्नों में पूछा जाता है कि राजस्थान के मित्रों ऐसे कितने राज्यपाल हुए जो राजस्थान में राज्यपाल बनने से पहले, नियुक्त होने से पहले किसी अन्य राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके थे। तो ये जो आप लोग गुरुमुख निहाल सिंह देख रहे हैं मित्रों, ये दिल्ली के मुख्यमंत्री थे, पहले दिल्ली के सीएम रह चुके थे और उसके बाद में राजस्थान में राज्यपाल के रूप में आए हैं, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल के रूप में अपॉइंट हुए हैं। ठीक है, तो ये मित्रों बातें इतनी थी जो हमें राज्यपाल के पद के संदर्भ में ध्यान रखनी है। अब हम लोग पद के बाद आगे चर्चाएं करते हैं राज्यपाल की योग्यताएं, जिसे हम लोग अर्हताएं नाम से भी जान सकते हैं, अर्हताएं। एक तो अच्छा प्रश्न ये होगा कि राज्यपाल की जितनी भी बातें हैं उनको राष्ट्रपति के साथ में तुलना करके माइंड में रखनी है। ठीक है, तो हम लोग यदि राष्ट्रपति और राज्यपाल की तुलना इस मुद्दे को लेकर करें, योग्यताओं को लेकर के, तो हम लोगों को आर्टिकल्स कौन-कौन से ध्यान में रखने हैं पहले वो देख लीजिएगा। राज्यपाल में और राष्ट्रपति में हमेशा तुलनात्मक रूप से मोस्टली प्रश्न आते हैं, योग्यताएं और शर्तें। तो सबसे पहले हमको राष्ट्रपति की योग्यताएं यदि पढ़ेंगे तो उसके लिए आर्टिकल 58 होगा, और राष्ट्रपति के लिए पद हेतु शर्तें पढ़ेंगे तो आर्टिकल 59 होगा। और यही बात है मित्रों, राज्यपाल के संदर्भ में पढ़ेंगे तो आर्टिकल 157 और आर्टिकल 158 होगा। यानी राज्यपाल के पद की योग्यताएं एक में है और पद हेतु शर्तें राज्यपाल की एक सौ अट्ठावन में, ऐसे बात हमको ध्यान में रखनी है। ऐसे तुलनात्मक रूप से आप लोग माइंड में रखिए। अब हम लोग योग्यताएं हैं कौन कौन सी उसको लेकर के चर्चाएं कर लेते हैं। पहला, वह भारत का नागरिक होना चाहिए, वह भारत का नागरिक हो। यहां पर कथन सत्य असत्य के रूप में मित्रों एक प्रश्न पूछ लिया जाता है कि वह जन्म से भारत का नागरिक हो, बिल्कुल गलत होगा। जन्म से भारत का नागरिक होना कोई अनिवार्य योग्यता नहीं है। आज के समय में जब वो नियुक्त होने जा रहा है राज्यपाल, उस समय वह भारत का नागरिक है या नहीं है, यह प्रश्न है। तो जन्म से नागरिकता कोई अनिवार्यता नहीं है, क्योंकि मित्रों नागरिकता को बाद में अर्जित भी किया जा सकता है। भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान का भाग संख्या दो जो नागरिकता के संदर्भ के प्रावधान लिखता है, उसमें ये बात साफ-साफ लिखी हुई है कि यदि कोई व्यक्ति भारत की नागरिकता ग्रहण करना चाहे, अर्जित करना चाहे, तो वो लगातार सात वर्ष तक भारत में रहकर नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकता है। ठीक है, तो जन्म से नागरिक होना कोई अनिवार्य योग्यता नहीं है। तो पहली योग्यता तो ये हो गई। दूसरी योग्यता होगी मित्रों, वह 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो। एक बात ध्यान देनी है आपको, यदि पूर्ण कर चुका हो लिखा हुआ आए या न्यूनतम आयु लिखा हुआ आए, ये दोनों एक ही बात होगी। न्यूनतम आयु 35 का हो तो भी वही है, और 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो तो दोनों बातें एक ही है, शब्द अलग-अलग है, बातें एक ही है। आपको यहां पर यह भी ध्यान रखना है, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल, इन तीनों पदाधिकारियों के लिए मित्रों जो निर्वाचन की एज है वो 35 है, 35 ही है। ये तीनों के लिए सेम एज है, ये बात ध्यान में रखनी है। तो ये दो योग्यता है। इसके अलावा मित्रों आप लोग ध्यान में रख सकते हो कि तीसरी योग्यता के रूप में ये बात जानकारी रखनी है कि वह सभी योग्यताएं, वह सभी योग्यताएं जो राज्य विधानमंडल द्वारा तय की गई हो, राज्य विधानमंडल द्वारा तय की गई हो, मतलब राज्य विधानमंडल सिफारिश करे और वो सिफारिश करे और उसके बाद संसद में उसको संशोधन करके लिखा जाए तो वो योग्यताएं हो सकती है। बाकी दो ही योग्यताएं मेन रूप से ध्यान में रखनी है कि वह भारत का नागरिक होना चाहिए और 35 वर्ष की आयु पूर्ण किया हुआ होना चाहिए। ये दो योग्यताएं राज्यपाल के संदर्भ में हैं। अब हम मित्रों बात करते हैं पद हेतु शर्तें, जो अगले आर्टिकल में है 158 में। पहला शर्त क्या क्या है वो बात माइंड में डालनी है। वह संसद या किसी भी राज्य के विधानमंडल का सदस्य नहीं होना चाहिए, सदस्य नहीं हो, ठीक है। दूसरा ध्यान रखना है मित्रों, वह भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन किसी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, लाभ के पद पर नहीं हो, लाभ के पद पर नहीं हो। ऑफिस ऑफ द प्रॉफिट कहा जाता है, ऑफिस ऑफ द प्रॉफिट, लाभ का पद, ये लाभ के पद पर भी मित्रों वो होना नहीं चाहिए। और तीसरा है मित्रों, वो पागल या दिवालिया घोषित ना हो, पागल या दिवालिया घोषित नहीं हो। ये पद हेतु शर्तें हैं जो आप लोगों को ध्यान रखनी है आर्टिकल 158 के अकॉर्डिंग राज्यपाल के संदर्भ में, ठीक है। अब हम मित्रों आगे बात करते हैं नियुक्ति को लेकर के कि राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होती है और उसके संदर्भ में कौन-कौन से अच्छे प्रश्न हैं जो हम लोगों को ध्यान में रखने हैं, वो कौन-कौन सी बात है। तो सबसे पहले नियुक्ति के संदर्भ में आर्टिकल ध्यान में रखना पड़ेगा और आर्टिकल है मित्रों कौन सा, 155। राज्यपाल की नियुक्ति करता कौन है, तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति भी, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी, कैग की नियुक्ति भी, महान्यायवादी की नियुक्ति भी और राज्यपाल की नियुक्ति भी। राज्यपाल यानी Governor, इन सभी की नियुक्ति मित्रों राष्ट्रपति ही करता है, राष्ट्रपति। इसके साथ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज भी जोड़ सकते हैं हम लोग। इन सभी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा ही होती है। तो राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, एक बात ये ध्यान रखनी है। अब प्रोसेस क्या है वो ध्यान रखना है, वहां से अच्छे प्रश्न बनते हैं। हस्ताक्षर व मुहर लगे अधिपत्र द्वारा, ये प्रोसेस का नाम है। एक डॉक्यूमेंट होगा जिसके ऊपर राष्ट्रपति भवन की सील होगी, राष्ट्रपति के सिग्नेचर होंगे और वह अधिपत्र या वो जो डॉक्यूमेंट होगा वो राज्य की विधानसभा में आएगा। और विधानसभा में मित्रों सबसे पहले जो राज्य का चीफ सेक्रेटरी है, राज्य का मुख्य सचिव है, वो उस डॉक्यूमेंट को पढ़कर सुनाता है। बहुत अच्छा प्रश्न है कि जो अधिपत्र आता है, आदेश पत्र आता है, उसे विधानसभा में सबसे पहले पढ़कर कौन सुनाता है, तो उसमें आंसर आता है राज्य का मुख्य सचिव, चीफ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। ये याद रखना है। और कौन से वाले प्रोसेस से होते हैं, तो प्रोसेस का नाम ध्यान रखना है, हस्ताक्षर व मुहर लगे, मुहर का मतलब स्टाम्प, मुहर लगे अधिपत्र के द्वारा नियुक्ति होती है। एक अच्छा प्रश्न मित्रों ये है कि अभी हम लोगों ने जो जिन पदाधिकारियों की बात की उनमें से ऐसा कौन है जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता तो है लेकिन हस्ताक्षर और मुहर सहित अधिपत्र वाले प्रोसेस के द्वारा नहीं होती उसकी नियुक्ति? तो मित्रों उसमें आंसर आता है महान्यायवादी। ये एक ध्यान रखना है। महान्यायवादी की नियुक्ति, मैं फिर बोल रहा हूं, महान्यायवादी की नियुक्ति करता तो राष्ट्रपति ही है, बट राष्ट्रपति हस्ताक्षर व मुहर लगे अधिपत्र के द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति नहीं करता, ऐसा ध्यान रखना है। बाकी सभी की नियुक्ति ऐसे ही होती है, हस्ताक्षर और मुहर लगे अधिपत्र के द्वारा। ठीक है, तो ये नियुक्ति के संदर्भ में बातें थी, इसको आप लोग ध्यान रखना। अब मित्रों दो तीन बातें और मैं आपसे यहाँ कर लेता हूं। चूंकि जो राज्यपाल का पद है मित्रों, ये केंद्र सरकार के एजेंट के रूप में कार्य करता है, केंद्र सरकार के एजेंट के रूप में कार्य करता है। मैं दूसरे शब्दों में यह भी कह सकता हूं कि जो राज्यपाल है मित्रों, केंद्र सरकार का प्रतिनिधि होता है राज्य के अंदर, ऐसा भी कह सकते हैं हमको। दूसरा हम लोग ये भी कह सकते हैं कि मित्रों ये राज्य सरकार और दूसरा जो राष्ट्रपति है, इसके बीच में कड़ी भी है, संयोजक भी है, संयोजक का काम भी करता है राज्यपाल, राज्य सरकार के बीच में और राष्ट्रपति जिसको आप लोग केंद्र सरकार भी कह सकते हैं, केंद्र सरकार के बीच में कड़ी का काम करता है राज्यपाल का ये काम है। एक आरोप लगता है राज्यपाल के पद की नियुक्ति के संदर्भ में कि राज्यपाल का पद मित्रों भारतीय संविधान का सबसे विवादास्पद डिस्प्यूटेड पोस्ट है। सीधा सा है कि यदि केंद्र में सरकार जिस पार्टी की होगी, राज्यपाल भी उसी पार्टी के विचार रखने वाला व्यक्ति होगा और हर राज्यों के अंदर भेजा जाएगा। तो ठीक बात तो ये होगी कि यदि किसी राज्य के अंदर और केंद्र में जिसकी सरकार है वो पार्टी एक ही हुई या एक जैसे विचारों की हुई तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि ऐसा हुआ कि केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार है और पश्चिम बंगाल के अंदर ममता बनर्जी की सरकार है, जो इस केंद्र सरकार के बिल्कुल अपोजिट नीतियों के अनुसार कार्य करती है, तो फिर हम लोगों ने देखा होगा जो अभी वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़, ये वेस्ट बंगाल के अंदर, पश्चिम बंगाल के अंदर राज्यपाल रह चुके थे और उनका पश्चिम बंगाल सरकार के साथ में, ममता बनर्जी के साथ में बिल्कुल अच्छा कार्यकाल नहीं रहा, बिल्कुल अच्छा टर्नओवर नहीं रहा था। तो ये विवाद देखने को अक्सर मिलते हैं। तो उसके संदर्भ में मित्रों हम लोग ये चर्चा कर लेते हैं कि इस केंद्र के और राज्यों के संबंध हेल्दी रहे, उसके संदर्भ में कौन-कौन से आयोग बने और सरकार के द्वारा क्या प्रयास किए गए, वो तीन चार बातें मैं आपसे कर लेता हूं।
केंद्र राज्य संबंधों की जांच करने के लिए केंद्र राज्य संबंध, इनकी जांच करने के लिए मित्रों कौन कौन से आयोग बने बनाए गए हैं? तो एक तो उसमें ध्यान रखना है प्रशासनिक सुधार आयोग, प्रशासनिक सुधार आयोग, ठीक है। ये प्रशासनिक सुधार आयोग मित्रों बना कब था? तो 1966 में बना था, स्थापना 1966 में हुई है, ये याद रखना है। और इसने अपनी रिपोर्ट कब दी थी? तो रिपोर्ट मित्रों 1968 में दी है, ये याद रखना है। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो मोरारजी देसाई, ये बात माइंड में रखनी है, ठीक है। और उसके बाद मित्रों दो तीन कमीशन और है जो केंद्र सरकार के द्वारा बनाए गए। एक जैसे कि हम लोग नाम लिखते हैं रणजीत सिंह सरकारिया आयोग, ये याद रखना है आपको, रणजीत सिंह सरकारिया आयोग। ये रणजीत सिंह सरकारिया मित्रों सुप्रीम कोर्ट के अंदर जज है, न्यायमूर्ति है। 1983 में बना और 1987 में इसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी थी, ठीक है। एक हमको मित्रों मदन मोहन पुंछी आयोग के बारे में ध्यान रखना है, मदन मोहन पुंछी आयोग, ये मित्रों 2007 में बना और 2011 में इसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी थी, ठीक है। और एक मित्रों राज्य सरकार के द्वारा आयोग बना है, उसका नाम आप लोगों को ध्यान में रखना है, उसका नाम है राजमन्नार आयोग, राजमन्नार आयोग। ये मित्रों 1970 के अंदर, 1970 के अंदर जो तमिलनाडु राज्य सरकार थी उसके द्वारा बनाया गया था, तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा। तो अक्सर ऐसा होता है कि केंद्र राज्य संबंधों को जांच करने का काम केंद्र सरकार का होता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा हो रहा है कि केंद्र राज्य संबंधों की जांच करने के लिए कोई राज्य सरकार एक्शन ले रही है। तो राजमन्नार आयोग बना है मित्रों 1970 के अंदर तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा, ये याद रखना है। और एक मित्रों अपन को याद रखना पड़ेगा वेंकट चलाया आयोग, वेंकट चलाया आयोग मित्रों अटल बिहारी वाजपेयी सरकार के द्वारा बनाया गया था 2000 में, और इसकी रिपोर्ट आ गई है मित्रों 2002 में। तो स्थापना कब हुई इसकी 2000 में, और इसकी रिपोर्ट कब आई है तो मित्रों 2002 में। ये पांच आयोगों के नाम लिए हैं जो अलग अलग समय के अंदर अलग अलग सरकारों के द्वारा बनाए गए और इनके द्वारा केंद्र राज्य संबंधों की जांच की गई और अलग अलग इनके द्वारा सिफारिशें भी की गई थी कि ये सिफारिशें मित्रों मैं आपको पीडीएफ फॉर्म के अंदर आपको हमारा जो टेलीग्राम लिंक है उसके ऊपर डाल दूंगा, वहां से आप लोग एक बार उनको नज़र से बाहर जरूर निकाल लें, एक बार उनको रीड कर लें, जिससे कि आप लोग इस टॉपिक पर और ज़्यादा गहन अपना विचार बना पाओ। ये पांच आयोग है मुख्य रूप से, इनको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब नियुक्ति की बातें हो गई, अब उसके बाद हम लोग मित्रों शपथ की बातें करते हैं। शपथ, शपथ के लिए भारतीय संविधान का आर्टिकल कौन सा है राज्यपाल की शपथ के लिए? वन एक सौ उनसाठ। और मित्रों राष्ट्रपति की शपथ के लिए आपको आर्टिकल पूछे तो उसके लिए आपको आर्टिकल कौन सा ध्यान रखना पड़ेगा? साठ। बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, केंद्र में जो शपथ भारत का राष्ट्रपति लेता है वही शपथ राज्यों में राज्यपाल को दिलाई जाती है, यानी कि दोनों की शपथ एक है, राज्यपाल की शपथ भी और राष्ट्रपति की शपथ भी। तो ये किस बात की शपथ लेते हैं, इनका जो शपथ का प्रारूप है वो क्या है? तो देखिएगा, संविधान तथा विधि की परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण की शपथ लेते हैं। ये तीन वर्ड हैं, इनको माइंड में रखना। परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण की शपथ लेते हैं, और ये जन कल्याण की शपथ भी लेते हैं। जन कल्याण कह दो या लोक कल्याण कह दो, पब्लिक वेलफेयर, इनकी शपथ लेते हैं। ये इनके शपथ का प्रारूप है, ये बात ध्यान रखनी है। राज्यपाल को शपथ दिलाता कौन है मित्रों? तो सिंपल सा ध्यान रखना है, संबंधित हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, संबंधित जो उच्च न्यायालय है उसका जो चीफ जस्टिस होगा वो, और वो अनुपस्थित है तो कोई भी वरिष्ठतम न्यायाधीश, जो भी सीनियर जज है वो दिलाएगा ये शपथ दिलाने। संबंधित हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश या वो अनुपस्थित है तो ऐसी स्थिति में जो वरिष्ठतम न्यायाधीश होते हैं उनके द्वारा शपथ दिलाई जाती है। तो ये शपथ का प्रोसेस हो गया, इसको ध्यान में रखना है। एक प्रश्न और है यहाँ शपथ के संदर्भ में, उसको भी सुन लीजिएगा। हम लोग जब भारतीय संविधान की अनुसूचियां पढ़ते हैं मित्रों, तो संवैधानिक पदाधिकारियों के द्वारा जो ली, ली जाने वाली शपथ है उसका प्रारूप का उल्लेख मित्रों हमको अनुसूची तीन में मिलता है, शेड्यूल नंबर तीन में। लेकिन याद रहे, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति तथा राज्यपाल, इन तीन पदाधिकारियों के द्वारा जो शपथ ली जाती है उसके प्रारूप का उल्लेख इस शेड्यूल नंबर तीन के अंदर नहीं है, नहीं किया गया है। तो फिर राष्ट्रपति की शपथ उसके संदर्भ के जो आर्टिकल दिए हुए हैं उनमें से आर्टिकल साठ में, उपराष्ट्रपति की शपथ भी उसके संदर्भ के जो आर्टिकल दिए हुए हैं उनके संबंधित उनसठ में, और राज्यपाल की शपथ अभी हम लोग बात कर ही रहे हैं आर्टिकल 159। ये शपथ के संदर्भ में बातें हमें याद रखनी है। अब शपथ के बाद मित्रों मैं अंतिम बिंदु डिस्कस कर रहा हूं आपसे, कार्यकाल, वो सुन लीजिएगा। राज्यपाल के कार्यकाल के संदर्भ में बातें भारतीय संविधान के आर्टिकल 156 में लिखी हुई है। सिंपल सा, राज्यपाल का कार्यकाल पांच वर्ष होता है, ये बात भी लिखी हुई है। और दूसरा ये भी लिखा हुआ है कि वह राष्ट्रपति के इच्छा पर्यंत या प्रसाद पर्यंत पद पर कार्य करता है। इच्छा पर्यंत कह दीजिएगा या प्रसाद पर्यंत कह दीजिएगा, पद पर बना रहता है, पद पर बना रहता है। ठीक है, ये बात याद रखनी है। यहां पर मित्रों एक आयोग भी आप याद, केस का नाम भी आप लोग याद रख सकते हो, BP Singhal बनाम भारत संघ 2010 का मित्रों ये केस आया था, बीपी सिंघल बनाम भारत संघ 2010। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने मित्रों ये आदेश दिया था कि यदि राष्ट्रपति बिना किसी ठोस कारण के राज्यपाल को पद से हटाता है तो उस कंडीशन में राष्ट्रपति के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में न्यायिक समीक्षा के लिए या न्यायिक पुनरावलोकन के लिए चैलेंज किया जा सकता है। ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है मित्रों 2010 का, इसको भी ध्यान रखना है, जिससे कि राज्यपाल के और राज्य सरकारों के बीच में संबंध मधुर बने रहें और भारत के अंदर जो लोकतांत्रिक सद्भावना है या जो अभी वर्तमान में नरेंद्र मोदी जी सरकार जिस पर कार्य कर रही है, सहकारी संघवाद की भावना, उसका प्रचार प्रसार हो, वो अच्छे से लागू हो, उसके लिए ये प्रयास किए जा रहे हैं। ठीक है, तो कार्यकाल के संदर्भ में इतना ही। धन्यवाद साथियों।